मेरी जो फर्स्ट फ्रीलांसिंग वेबसाइट थी वो मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवर करी थी। तो क्या आप लोग को भी अपनी वेबसाइट्स को फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवर करना चाहिए? बिल्कुल भी पैसे नहीं लेना चाहिए? मैं आप लोगों से बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ। आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आप लोगों को अपनी सर्विसेज का, आप लोग चाहे कोडिंग करते हो, चाहे आप लोग वेबसाइट्स बनाते हो, चाहे आप लोगों ने किसी को कोई ऐप बना कर दी हो, मैं आप लोगों को इस वीडियो में क्लियर करूंगा कि आप लोगों को कितना चार्ज करना चाहिए और आप लोग को उतना क्यों चार्ज करना चाहिए। एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि ये वीडियो बिल्कुल भी हाउ टू मेक मनी वाला वीडियो नहीं है। मैं आप लोगों को ये बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा कि यार आप लोग इतने कमा लोगे उतने कमा लोगे। अगर आप लोग ऐसा कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हो तो आप स्किप कर सकते हो इस वीडियो को। यहाँ पर हम लोग बात सिर्फ ये करेंगे कि आप लोग को कितने पैसे आगे से उठाने हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ जो है वो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। लेट मी टेल यू, आप लोग अगर अलग-अलग तरह के clients के साथ डील कर रहे हैं तो आपकी स्ट्रैटेजी इन माय ओपिनियन अलग-अलग clients के साथ अलग-अलग होनी चाहिए। बेसिकली होता क्या है कि जो नए लोग होते हैं, जो बिगिनर कोडर्स होते हैं, वो मेरे हिसाब से एक सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि वो लोग फेयर चार्ज करते हैं। अब आप लोग कहोगे यार फेयर चार्ज नहीं करना चाहिए, क्या फेयर जितना बनता है उतना चार्ज नहीं करना चाहिए, क्या उससे ज़्यादा चार्ज करना चाहिए या उससे कम चार्ज करना चाहिए? तो ये चीज़ मैं यहाँ पर आप लोगों को जो है क्लियर कर देता हूँ। ऐसा मैंने क्यों बोला कि आप लोग को fair charge as a beginner क्यों नहीं करना चाहिए। एज अ बिगिनर आप लोगों को सामने वाले को वैल्यू डिलीवर करने के बारे में सोचना चाहिए और एक बार आपने वैल्यू डिलीवर कर दी, आपने अपने आप को प्रूव कर दिया, आपका जो फर्स्ट फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट आपने किया वो अच्छा हो गया, वो एक्सपेक्टेशन के हिसाब से गया, उसके बाद आप लोग जो है पैसा कमाने की सोच सकते हैं। गलती जो यहाँ पर बिगिनर्स करते हैं वो क्या करते हैं, वो कहते हैं यार कि अब मुझे स्किल आ गई है, अब चलते हैं मार्केट में और सारा पैसा लूट कर ले आते हैं। ये बिल्कुल भी आप लोग की स्ट्रैटेजी नहीं होनी चाहिए, ऐसी सोच कभी नहीं होनी चाहिए आप लोग की। आप जब मार्केट में उतरते हो आप ये बोलो कि मैं मार्केट में उतर गया हूं, let me deliver some value, ना कि आप लोग ये बोलो let me take some money. किसी से कभी भी पैसे लेने के टारगेट के साथ आप लोग मार्केट में नहीं उतरेंगे एज अ डेवलपर, और आपका ही नुकसान होगा अगर आप लोग ऐसा करेंगे। As a developer, as a freelancer, और आप लोग मार्केट में ये सोच के उतरोगे कि यार एक क्लाइंट है उसको मैं लूट लूँ, जितना ज़्यादा पैसा चाहे उससे मैं कमा लूँ, तो आप लोग को लॉन्ग टर्म में फ़ायदा नहीं होगा। वो सिर्फ एक बार शायद आप लोग ऐसा कर पाओ, दो बार कर पाओ, लॉन्ग टर्म में आपको कभी भी फ़ायदा नहीं होगा। आप लोग खुद ही सोचो यार, जो बड़े-बड़े बिजनेस होते हैं वो स्केलेबिलिटी का गेम खेलते हैं, यानी कि वो ये कहते हैं कि यार आप हमसे वैल्यू लो, हमें पैसे दो, खुश होकर वापस आओ और आते रहो, आते रहो, आते रहो, हमें वर्ड ऑफ माउथ से और clients दिलाते रहो, दिलाते रहो, दिलाते रहो एंड सो ऑन। और उनका बिजनेस जो है वो आगे जाता जाता है, स्केल करता जाता है, करता जाता है, करता जाता है, और वो अपने बिजनेस को ग्रो करते ही जाते हैं। तो let me come to the point, आप लोगों को कितना चार्ज करना चाहिए अपनी वेबसाइट का, अपनी ऐप का, या फिर जो भी कोडिंग आप कर रहे हैं किसी के लिए उसका। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर इस चीज़ को तोड़ूंगा अलग अलग तरह के clients में। तो यहाँ पर सबसे पहला क्लाइंट जिसके साथ शायद आप लोग डील करेंगे वो होगा एक ऐसा क्लाइंट जो कि एक्चुअल में एक बिजनेस है। फॉर एग्जांपल एक कंपनी है। लेट अस से कि आप लोगों के पास एक अपॉर्चुनिटी आती है फ़िलिप्स की तरफ से, ठीक है, फ़िलिप्स बल्ब वाली जो अपनी कंपनी होती है इलेक्ट्रिकल, वो आपके पास आती है और वो कहती है कि यार हमें अपनी वेबसाइट ठीक करवानी है। मान लो एवरेडी आती है, वो आपके पास आती है, कहती है यार हमें अपनी वेबसाइट में एसईओ करवाना है या फिर हमें अपनी वेबसाइट में ये डिज़ाइन चाहिए, ये ये बैकएंड चाहिए, लॉग इन सिस्टम चाहिए, कुछ भी उनकी रिक्वायरमेंट हो सकती है। तो वहाँ पर आप लोगों को कितना चार्ज करना चाहिए? अगर आप लोग एक बिजनेस के साथ डील कर रहे हैं तो बिजनेस की, मैं कहूँगा ऑलमोस्ट ऑल द बिजनेसेस की एक पॉलिसी होती है कि यार ये ये पॉलिसी के तहत हम लोग इतने इतने पैसे डेवलपर्स को देंगे अगर वो इंटर्न होगा, और डेवलपर्स को देंगे अगर वो फुल टाइम यहाँ पर एम्प्लॉई होगा, एंड सो ऑन। उनकी अलग अलग स्ट्रैटेजीज होती हैं। अगर वो लोग आप लोगों से इंटर्नशिप पे काम करवा रहे हैं तब कितने पैसे आपको दिए जाएंगे, अगर आप लोग काम कर रहे हो एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर की तरह तब आपको कितने पैसे दिए जाएंगे, ये सब कुछ तय होता है उनके पास। तो आप लोग उनसे पूछ सकते हैं कि आपके बिजनेस की पॉलिसी के हिसाब से कितने पैसे आप लोग मुझे देंगे, कितने पैसे ऑफर करेंगे। और अगर आप लोग अच्छे बिजनेस के साथ डील कर रहे हैं, वो बहुत अच्छा पे करते हैं, more than you will ever expect. तो यहाँ पर अगर आप लोग उनके उनसे पूछते हैं, रादर आप लोग ये कहते हैं यार मुझे एक लाख रुपए दे दो, मुझे वेबसाइट बनानी है, मुझे एक लाख रुपए दे दो, अगर आप ऐसी बातें करोगे तो डेफिनेटली वो शायद आपसे खुश नहीं होंगे। अगर आप इस तरह का प्रोफेशनल सवाल पूछोगे कि यार मुझे बता दो आप लोग कि आ, कितने पैसे आप अपनी पॉलिसी के हिसाब से देते हो, तब आप लोगों के लिए भी अच्छा होगा और वो लोग भी आपको प्रोफेशनल समझेंगे। And even if you get the project, आप आ जाते हैं प्रोजेक्ट में, आप या फिर इंटर्नशिप में आ जाते हैं, आपका मेन फोकस होना चाहिए कि उनको सेटिस्फाई करना, उनको ऐसा काम दिखाना कि यार उनको लगे कि यार this person is an asset, ये बंदा जो है काम का है या फिर ये बंदी जो है बहुत ज़्यादा काम की है। तो इसीलिए आप लोग जो है अपने क्लाइंट का ट्रस्ट गेन करें, पैसों के चक्कर में इनिशियली बिल्कुल भी ना पड़े। मैं यहाँ पर आप लोग को बताता हूँ एक गलती जो कि मैंने करी थी एक बिजनेस के साथ डील करते वक्त। जब आप बिगिनर होते हैं तब ये चीज़ मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि आप लोग एक बिजनेस का ट्रस्ट जो है वो गेन करें, आप उनके ट्रस्ट को जीतें और एक बार आपने उनका ट्रस्ट जीत लिया तो आप लोग को बहुत ज़्यादा काम मिलेगा। बट मैंने गलती पता है क्या की थी, मैंने एक ऐसी गलती करी थी कि एक अच्छे बिजनेस के साथ काम करते वक्त मैंने अपने प्राइस को बहुत कम कोट कर दिया था, जबकि मैंने उनका ट्रस्ट भी एक बार जो है अर्न कर लिया था। एक बार आपने उनका ट्रस्ट अर्न कर लिया तो आप धीरे धीरे करके अपने प्राइसेस को बढ़ा सकते हैं और एक फेयर लेवल तक ला सकते हैं, और उसके बाद उस फेयर प्राइस के साथ आप लोग डील करेंगे अलग अलग क्लाइंट्स के साथ। तो बेसिकली मैं ये नहीं कह रहा हूँ किसी को आप हाई चार्ज करो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जो है इतना काम करो कि यार आप पूरे बर्न आउट हो जाओ, ये भी मैं नहीं कह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप लोग एक बिगिनर हो तो आपको मार्केट में उतरना है, आपकी जो मार्केट में उतरने वाली फेस होगी उसमें पैसों के बारे में नहीं सोचना है। और ये करना मुश्किल होता है, मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे मालूम है कि आप लोग को पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आपके पास कोई सोर्स ऑफ इनकम शायद ना हो, आप सोच रहे हो कि यार यही एक तरीका है जिससे कि मैं अपने बिल्स पे कर सकता हूँ या सकती हूँ, या वो सब चीज़ें कर सकता हूँ या सकती हूँ जो कि मैंने सोच रखे हैं अपने दिमाग में, मुझे यहाँ घूमने जाना है, वहाँ घूमने जाना है, यहाँ खाना है, ऐसा करना है, वैसा करना है।
बट आपको यहाँ पर वेट करने की ज़रूरत है and that wait is going to be worth it. दूसरा सिनेरियो यहाँ पर यह है कि आप लोग किसी भी एक फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पर सेल कर रहे हैं, for example Fiverr, Upwork, Freelancer dot com, इस तरह की किसी वेबसाइट पर अगर आप लोग काम कर रहे हैं तो आप लोग की सिंपल सी एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए कि आप लोग सामने वाले से सबसे पहले पूछें कि आप कितने पैसे देना चाहते हैं। अगर आप लोगों से वो पूछे कि यार आप कितना चार्ज करोगे, तो आप लोगों को क्लाइंट को फोर्स कभी नहीं करना है कि यार आप बताओ कितने दोगे, आप बताओ कितने दोगे। दैट जस्ट लुक्स अनप्रोफेशनल। आप लोगों की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए कि आप लोग कम से कम चार्ज करो। एक बार उसने मना कर दिया कि यार वो नहीं बताएगा, आप बताओ आप कितने चार्ज करते हो, कम से कम आप लोग को पैसे लेने हैं। आप कुछ ऐसा समझ लो कि आप रेटिंग के लिए काम कर रहे हो, आप पैसों के लिए काम ही नहीं कर रहे हो। और मुझे मालूम है ये डिफिकल्ट है यार, आपको लगेगा कि यार मैं इतना काम कर रहा हूँ, इस बंदे को फ्री में काम मिल रहा है और मुझे जो है इतने कम पैसे मिल रहे हैं ना के बराबर। But let me tell you something, आप अपने प्रॉफिट के बारे में सोचो, उसके प्रॉफिट के बारे में मत सोचो। लोगों की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है कि यार अगर सामने वाले को थोड़ा सा भी फ़ायदा होता हुआ उन्हें दिखता है तो उनको उनके अंदर थोड़ी सी हलचल मचने लगती है कि यार इसको फ़ायदा हो रहा है तो कैसे हो रहा है। आप अपने फ़ायदे को इग्नोर मत करो, आपको भी वो अच्छी रेटिंग देगा अगर आपसे कम पैसे में काम करवाएगा। In most of the cases अगर आप लोगों ने सही से उसकी बात सुन ली और डिलीवर कर दी। और ये गलती भी कभी मत करना कि यार एक बार काम आप लेते हो तो आप लोगों को एक बार देख लेना है सही से कि यार ये मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। अगर मैं कर पाऊंगा तभी मैं उठाऊंगा, वरना मैं ये काम नहीं उठाऊंगा। अब अगर आप लोग बहुत कम पैसे चार्ज करते हो तो एक प्रॉब्लम ये भी है कि सामने वाला आपसे पूछता है कि यार, या फिर सोचता है अपने मन में कि यार ये इंसान इतना कम क्यों चार्ज कर रहा है, शायद इसको काम आता नहीं है। तो आप लोग वहाँ पर प्रोफेशनली बोल सकते हो कि यार देखो मैं इतने चार्ज करता हूँ बट मैं इतने चार्ज करूँगा just because it's my first project on this platform, अगर आपका फर्स्ट प्रोजेक्ट है उस प्लेटफॉर्म पर। और एक बार आपने ratings in most of the freelancing platforms, अगर आपको एक बार रेटिंग आ जाती है इनिशियली, उसके बाद आपको बहुत ज़्यादा काम मिलने लगता है। तो it simply works like that. तो आप लोग को इनिशियली रेटिंग के हिसाब से काम करना है, आपको कुछ ऐसा करना है कि यार मुझे रेटिंग दिलवा दो कुछ भी करके। एक बार आपको रेटिंग मिल गई तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा काम मिलना शुरू हो जाएगा। अब एक तीसरा सिनेरियो है कि आप लोग इंडिपेंडेंट एंटरप्रेन्योर से बात कर रहे हैं। तो अगर आप लोग किसी इंडिपेंडेंट एंटरप्रेन्योर से बात कर रहे हैं जो कि वेबसाइट बनवाना चाहता है आपसे, या फिर आपसे ऐप बनवाना चाहता है, या फिर किसी भी अलग तरह की सर्विस चाहता है, तो आप उससे कुछ इस तरह की बात बोल सकते हैं कि यार देखो, सबसे पहले तो आप सवाल वही पूछो कि यार आप कितना पे करोगे। अब अगर वो एक बड़ा प्रोजेक्ट है तो मैं हमेशा आप लोग को बोलूँगा कि यार उसको फेसेस में करो, अलग-अलग फेस में करो, ताकि आपको ऐसा ना लगे कि यार इस इंसान के लिए मैंने इतना कुछ किया और मुझे कुछ मिला नहीं। ये मैं सब आपको पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। आपको कभी भी कोई ऐसा काम नहीं करना है जिसका आपको रिग्रेट हो। तो आप लोग अपने क्लाइंट से ये पूछ सकते हैं, अगर वो एक इंडिपेंडेंट एंटरप्रेन्योर है, आप उससे ये बोल सकते हैं कि यार देखो मैं इतने पैसे तो चार्ज करूँगा ही करूँगा, उसके बाद आपको जितना भी फ़ायदा हो उसके हिसाब से आप मुझे पैसे दे देना। अब मोस्ट ऑफ द एंटरप्रेन्योर्स इस चक्कर में नहीं पड़ना चाहते और वो शायद आपको मना कर दें, वो बोलेगी नहीं यार आप अपना अपफ्रंट चार्ज डायरेक्टली बता दो और उसके बेसिस पे हम लोग जो है इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा लेते हैं। इन दैट केस आप डेफिनेटली अपने प्रोजेक्ट को फेसेस में करो, क्योंकि सामने वाला बंदा इंटरेस्टेड नहीं है आपकी डील में। तो आपको क्या करना चाहिए, फेसेस में करना चाहिए प्रोजेक्ट को। आप कहेंगे फेस वन में मैं ये डिलीवर करूंगा। अगर आपको फेस वन वाला काम मेरा पसंद आता है, फॉर एग्जांपल मान लो आपको किसी के लिए ब्लॉग बनाना है, आप वो ब्लॉग वेबसाइट उनको बना कर देते हो, अगर फेस वन पसंद आया तो आप उस ब्लॉग में ऑथेंटिकेशन सिस्टम भी लगा दोगे, अगर वो भी पसंद आया तो आप कॉमेंट्स लगा दोगे, अगर कॉमेंट्स भी पसंद आया तो और कोई चीज़ आप लोग कर दोगे। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं आप फेसेस में कर सकते हो। फेस वन का आप चार्ज रख सकते हो, फेज़ टू और फेज़ थ्री का आप सेपरेटली बाद में कहो, कह सकते हो कि यार मैं डिस्कस करूंगा। तो उससे फ़ायदा क्या होगा आप लोग को, एक अगर फेज़ वन का काम क्लाइंट को समझ में आया और फेज़ वन के लिए you are under paid, तो phase two, phase three, phase four के लिए आप if not over paid कम से कम आपको फेयर प्राइसिंग तो मिल जाएगी अपने काम की, अपनी मेहनत की। हमेशा याद रखना कि क्लाइंट का सेटिस्फेक्शन आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना चाहिए इनिशियल फेज में, और आप बाद में पैसे डेफिनेटली कमाओगे, आपको ये बात सोचने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी यार कि मैं पैसे क्यों नहीं कमा रहा हूँ, मैं कैसे कमाऊँ। आप कमाओगे ही कमाओगे पैसे। आपको इनिशियली अपने क्लाइंट के ट्रस्ट को जीतना है और उस ट्रस्ट को जीतने के बाद आपको वो वही क्लाइंट दस और जगह पर रिकमेंड करेगा and definitely you are going to win. तो इनिशियली आप लोग को उसके भरोसे को जीतना है, आपको दिखाना है कि आप एक प्रोफेशनल डेवलपर हो, आप ऐसा काम करते हो जिसकी एक्चुअल में वैल्यू होती है और उसका आप फेयर प्राइस चार्ज करते हो, तो आपको डेफिनेटली रिकमेंड किया जाएगा बार बार, ठीक है। अब यहाँ पर एक चौथा सिनेरियो भी मैं लेना चाहता हूँ कि यार अगर आप लोग किसी दोस्त के लिए वेबसाइट बना रहे हो, अगर आप लोग किसी दोस्त के लिए वेबसाइट बना रहे हो तो आप डेफिनेटली उसको ये बोल सकते हो कि यार this is free of cost और मैं इस वेबसाइट को फ्री में बना कर दूंगा। मैं अपने दोस्तों के साथ ऐसा ही करता था कॉलेज में। अगर उनको फ्यूचर में कोई वैल्यू मिली मेरे काम से then they can pay me. अब अगर मुझे लगता है कि वो जो काम कर रहे हैं उसमें वैल्यू है तभी मैं वो काम लूँगा, वरना मैं उस इंसान को समझाऊंगा कि वाई I don't think कि this is a good idea and why will this idea fail. अगर वो कुछ भी इंप्लीमेंट कर रहा है, मुझे लगता है कि यार ये डेफिनेटली वेस्ट ऑफ टाइम होने वाला है और कुछ नहीं होगा, तो मैं उसको बता देता था जाकर कि यार देखो इसमें कुछ रखा नहीं है, ये सब चीज़ें जो है बेकार की हैं, you should do something good. और ये मेरा ओपिनियन होता था। डेफिनेटली मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि किसी के भी आइडिया को बुरा आप कहो जाकर, बट अगर आप ऐसा फील करते हो तो आप अपने दोस्त को बता सकते हो, वो आपका दोस्त है, वो आपकी बातों को समझेगा। आप बता सकते हो कि I feel कि यहाँ पर मुझे फ्यूचर में कुछ नहीं मिलने वाला, आपको फ्यूचर में कुछ नहीं मिलने वाला, so let's finish this work on a deal basis, you can pay me something, I'll get the job done for you. कुल मिलाकर मैं अगर इस वीडियो को समराइज़ करूँ तो मैं ये बोलूँगा, शुरू में आप लोग को पैसे नहीं कमाना है, आपको सामने वाले का ट्रस्ट गेन करना है, आपको ऐसा इंसान बनना है जिस पर सामने वाला भरोसा कर सके और वो ये कह सके कि यार ये बंदा हमेशा मुझे टू द पॉइंट काम करके देता है and he is the best. तो ऐसा इंसान आप लोग को हमेशा बनना है। I hope कि आप लोग को इस सवाल का जवाब मिल गया होगा कि आपको कितना चार्ज करना है अपने क्लाइंट को। ऑलवेज यूज़ योर इंट्यूशन, अपनी इंट्यूशन को यूज़ करें, always look at the situation. अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि जो चीज़ें मैंने बताई वो आपकी पूरी की पूरी टेम्पलेट में फिट हो जाएंगी। This These examples were to give you some idea. आप लोग को कुछ आइडिया मुझे देना था एंड I hope मैंने बहुत अच्छी तरह से आप लोग को आइडिया दे दिया। I hope this was helpful. अपना ध्यान रखना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.